जोदी कुमा सीन प्रेश्टा चार परिवारवात की लगाई फिर से अब यहां से शुरू हो गई है आज प्रधान नुंत्री के संबोधन के बाद से देखे पूजा जी मैं सरप्रथम इस देश को आजादी दिलाने में जो सतंता से नानियों ने अपना बलिदान दिया उनको याद करते हुए नमन करते हुए मैं पूरे देशवासियों को बधाई देता हूं सतंता दिवस पर और आज का भासन बहुत ही हम युवाओं को किसान मंतरी लाल खिले से भासन देते रहे बिरोजगारी पर बात करते रहे रोजगार की बात करते रहे किसानों के आयके बढ़ाने की बात करते रहे डिवलप्मेंट की बात करते रहे गरीब और अमीर के बीच में खाई पाटने की बात करते रहे आज तक वो काम नहीं हुआ एक नया-चोजी ला रहे थे, अरे आपने जो बाते कहीं ती पहले, उसको तो आपने पूरा नहीं किया, इसके लिंड्या के मारफ़त से क्या-क्या किया, क्या और नहीं किया, आज Green Revolution और क्या-क्या नया-चोजी दे रहे थे, ये क्यों लोगो को भरमाते हैं आप, आज के ही, आपके ही मैंने रिपोर्ट में देखा कि किसान आज भी काले घंडे दिखाने की मंता से लेकर गाउं गाउं और ब्लॉक बॉर्डर पर खड़े हैं क्यूं एक भी अगर आदमी अगर आज के दिन पर संता दिवस पर अगर एक एक आदमी भी अगर इस तरह की बात सोचता है त काफी लोग ले चुके मैं उसको दोराना नहीं चाहता हूं लेकिन व्रस्चाचार के नाम पर आप वन सुवाद के नाम पर आप जिस जिसको कटपुतली की तरफ संसंद में क्या-क्या ब्यान दिलवा रहे हैं अनुराट ठाकुर कौन है प्रेम सिंग धुमल का बेटा कौन है यह बताईए आप वेद प्रकास गोईल के बेटा फ्यूस गोईल कौन है यह लोग कौन है यह लोग तो आप अपने घर में साफ सफाई करना नहीं चाहते हैं और क्या दिन को आप बोलते हैं रात हैं यह वही बात हो गई ना कि प्रेम सिंग धुमल का बेटा अनुराग उसında क्या-क्या बोला रहे हैं आप पलियामेंट में और बाहर और परिवारबाद के लालिए से आप आसन दे रहें तो यह तो वही बात हो गई ना कि आप दिन को बोलते हैं रात बोलोग परदान मंत्रियां तूंकों रात बोलना पड़ेगा किसान आज बॉर्डर पर खड़ा है अपने हक की बात कर रहे हैं तो आप उसको कर नहीं रहे हो विपक्ष जो संभिधान की बात करती है और आज अगर राहूल गांदी नहीं ये बात कहा तो कोई भी नहीं है आप उनके तमाम मेताओं की नाम गिना रहे हैं तो आपकी पार्टी में फरिवारवाद किस तरह से फैला हुआ है और तमाम जो आपकी गड़बंधन में तमाम राज़िते की बिदार रहे हैं कुझा जी देखे आप प्रथान मंत्री इसको क्लेम कर रहे हैं मैं तो क्लेम नहीं कर रहा हैं वो क्लेम कर रहे हैं कि मैं करदम का उनको पता नहीं है कि हर बार 65% लोग जो नहीं चुनके आते हैं उनको पता नहीं है क्या बोल रहे हैं आपकी एक लाख लोगों को मैंच करूंगा वो और लेड़ी इस लोग तंत्र को जो विपक्ष ने जंडा डाला जिसको जिनको इनको भुगतना पड़ा इस बार 400 का बोलते बोलते आ गैती 240 पर वो यही बोलते बोलते कि राहुल गां पहनने का अधिकार खतम कर देंगे बोलने का अधिकार खतम कर देंगे तो यहीं मान के तो इनको घटाया वो तो पीवी कुछ टीवी चैनल जो ओपिनियन पोल जूट एक साथ से चलाते रहों लोगों कर 50-60 जादा दे दिया नहीं तो कहां कहीं नहीं रहते तो आज का प्र युवा गैर राच्तिक बेग्राउंड से आए 65 फीसदी तो होंगे और मैं पूछना यह चाती हूं आप से कि अगर यह लोग आ जाते हैं तो क्या होगा अनुराग ठाकूर का क्या होगा पियुष गोयल का पांकर सेंग का बांसुरी सवराज का अभी उन्होंने जोइन किय पार्टी क्या होगा इनका पुझा जी जो नीती और नियट ठीक हो तो नेसर नीती रंतर नहीं उचाहिया चूता है रिफॉर्म पर्फॉर्म और ट्रांस्फॉर्म की निती देते हुए उन्होंने तीन लाग संस्थाओं को भी नगरपालिका पंचायत राज्य से केंद्र सरकार तक रिफॉर्म करने की बात गई कितनी बाति गई लेकिन कॉंँग्रेस तो कुछी बात रिफॉर्म के राद आते ज्याल राहुल गांदी घुमखुम कर पत्रकार से किसां से नौजवान से सेना से सब्से पुछते हैं कौन जात हो बाई तुमारा माली कौन जात है बाई ले स्चाहां कि भाई जो जादी पूछे पूछे पोत्र ये तमासा तो आप ही कर सकते हैं तुसरा बाद 42 पर थे तो कोट के उपर जेनु लगाते थे और निनानवर पर जागर कहते हैं हिंदू इंसक होता है तो ये बाद इतनी को चुब आप भी तो 240 पर आ गए ना को प्रश्टाचार परिवारवाद का मुद्दा उठाया तहां चला कहां चला था नंजा जी कहां चला बोले खनेंदर भार दुआज आरी चोति कुमार सिंह घनेंदर भार दुआज पुझा जी मुझे बिंदुबार अब बाद कारी को बाद करना पड़ेगा धरन जी बोले